RB FANTASY7 तो इस वीडियो में हम बात करने वाले अमेरिकन बास्केटबॉल लीग का जो मैच खेला जाने वाला है Indiana versus Golden State Warriors के बीच में। दोनों टीम में कंपैरिजन करें तो पॉइंट टेबल पर एट और थ्री पोजीशन वाली टीम है। रिसेंटली मैचेस इन दोनों टीम के लिए भी इतने अच्छे रहे। दोनों टीमों ने यहाँ पर रिसेंटली जो तीन मैच है एक ही विन कर पाए और दो यहाँ पर लॉस के साथ आ रही है। और इस सीज़न में दोनों टीम के बीच में एक हेड टू हेड मैच हुआ था, वो मैच यहाँ पर इंडियाना फेवर के फेवरेबल में रहा था विथ यहाँ पर बेंच प्लेयर, क्योंकि यहाँ पर उस मैच में यहाँ पर इनके स्टार प्लेयर खेले नहीं थे, जैसे कि यहाँ पर हलीबर्टन और टर्नर। विदाउट हलीबर्टन और टर्नर का वो मैच यहाँ पर इंडियाना ने विन किया था। तो दोनों टीम कंपेरेटिवली इक्वली स्ट्रॉन्ग है, ज़्यादा कुछ डिफरेंस दोनों टीम के बीच में है नहीं। लेकिन यहाँ पर Andrew Wiggins Golden State Warriors की तरफ से जब से यहाँ पर खेले नहीं, गोल्डन स्टेट वॉरियर्स के मैचेस के नंबर ऑफ मैचेस जो लॉस हुए वो थोड़े से ज़्यादा एक्स्ट्रा हुए। तो मुझे लगता है आज का मैच यहाँ पर इंडियाना विन कर सकती है, क्योंकि आपने होम में भी खेल रही तो थोड़ा सा एडवांटेज टीमों के लिए रहता है अपने होम में खेलने का, परफॉर्मेंस अच्छा करते हैं प्लेयर। और अगर आप यहाँ पर टीम पर पैसा इन्वेस्टमेंट करते हो तो मेरी जो प्रेडिक्शन है कि आज के मैचेस में इंडियाना ये आज का मैच विन कर सकती है। इन्वेस्टमेंट थोड़ी सी कम ही रखना, ज़्यादा इन्वेस्टमेंट मत करना, क्योंकि यहाँ पर इक्वली फेवरेबल मैच है। लेकिन थोड़ा सा इन फेवर यहाँ पर इंडियाना का यहाँ पर मैं कर रहा हूँ, क्योंकि क्ले थॉम्पसन की भी न्यूज़ आ रही है, उनको भी आज के मैचेस में रेस्ट दिया जा सकता है। बाकी जो सारे अपडेट्स है वो डिटेल में हम वीडियो में डिस्कस करेंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर देना। फाइनल टीम और फाइनल अपडेट के लिए Telegram चैनल ज्वाइन कर लेना, जिसकी लिंक आपको मिल जाएंगे कमेंट बॉक्स में और वीडियो की डिस्क्रिप्शन में। दोनों लिंक अगर वर्क नहीं करते तो Telegram पर सर्च करना at the rate RBFANTASY7, सारे अपडेट्स आपको मिल जाएंगे यहाँ से। गोल्डन स्टेट वॉरियर्स की तरफ से रेगुलर स्टार्टिंग लाइनअप आपको देखने को मिल सकती है। स्टीफन करी स्टार्ट करेंगे पॉइंट गार्ड पोजीशन से। गेम टाइम डिसीजन है क्ले थॉम्पसन का, हो सकता है आज के मैचेस में इनको रेस्ट दिया जाएगा। अगर इनको रेस्ट दिया जाता है डेविन साजो आपको इनकी जगह पर स्टार्टिंग लाइनअप में देखने को मिल सकते हैं। मोजेस मूडी का टाइम इंक्रीज होने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस रहेंगे और एंथनी लैम्ब पर भी थोड़ा सा ध्यान रखना, इनको भी चांस यहाँ पर स्टार्टिंग लाइनअप में मिलेगा या फिर बेंच से इनको भी डेफिनेटली एक अच्छा खासा टाइम यहाँ पर देख खेलते हुए आप देख सकते हो। बाकी जो स्टार्टिंग लाइनअप है स्टीफन करी और जॉर्डन पूल यहाँ पर स्टार्ट करेंगे। क्ले थॉम्पसन के अभी यहाँ पर कंफर्म न्यूज़ नहीं है, तो आ, मैं यहाँ पर प्रेडिक्ट कर कर चले जा रहा हूँ, यहाँ पर ये स्टार्ट करेंगे। अगर ये स्टार्ट नहीं करते तो जो चेंजेस है वो मैंने आपको यहाँ पर बता दिए। पावर फॉरवर्ड सेक्शन से डिग्रीन स्टार्ट करेंगे, सेंटर पोजीशन से स्टार्ट करेंगे लोनी, ये इस टीम की स्टार्टिंग लाइनअप है। अभी स्मॉल लीग पिक जो रहेंगी वो रहेंगे यहाँ पर Stephen Curry, Jordan Poole, Klay Thompson भी काफ़ी अच्छी पिक, लोनी भी आपके लिए काफ़ी अच्छी पिक रहेंगे। लेकिन जो ग्रैंड लीग प्लेयर रहेंगे वो रहेंगे डिग्रीन। इस प्लेयर पर जरूर ध्यान रखना, काफ़ी ज़्यादा लोग इनको आज के मैचेस में इग्नोर करने वाले हैं। रिसेंटली दो तीन मैचेस में इतना अच्छा परफॉर्मेंस आया नहीं, लेकिन अगेन यहाँ पर एक ऐसा प्लेयर है जो कि ऑलराउंडर परफॉर्मेंस देता है, पॉइंट, रिबाउंड और असिस्ट दोनों सेक्शन से आपके लिए ग्रैंड लीग के लिए काफ़ी अच्छी पिक रहेंगे। इस प्लेयर को इग्नोर कर रहे हैं तो आपके लिए यहाँ पर यही चांसेस है, सिलेक्शन परसेंटेज काफ़ी कम है। ग्रैंड लीग के लिए मस्ट है इनको ट्राई करना। अभी लास्ट मैच काफ़ी ज़्यादा वन साइडेडली हो गया था, जो स्टार्टिंग लाइनअप है वो काफ़ी कम टाइम खेली थी। जॉर्डन पूल 32 मिनट खेलकर 18.2 रिबाउंड 3 असिस्ट, और जब से एंड्रू विगिन्स यहाँ पर आउट हुए तब से जॉर्डन पूल ने यहाँ पर स्टार्ट किया, लेकिन एंड्रू विगिन्स जैसा डिफेंस यहाँ पर जॉर्डन पूल का नहीं है। यही रीज़न है कि यहाँ पर ये टीम थोड़ी सी यहाँ पर रिसेंटली मैचेस लॉस होकर आ रही है। लाइक फॉर लाइक चेंजेस रहेंगे ऑफेंस में जॉर्डन पूल का क्ले थॉम्पसन की जगह पर, लेकिन डिफेंस में जॉर्डन पूल क्ले थॉम्पसन के जैसा परफॉर्मेंस नहीं कर पाए। यही रीज़न है कि थोड़ा सा यहाँ पर इनका वीकनेस यहाँ पर डिफेंस में दिख रहा है रिसेंटली मैचेस में। क्ले थॉम्पसन ने रिसेंटली दोनों तीनों मैचेस में परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा दिया है। ये प्लेयर फील्ड गोल से काफ़ी ज़्यादा शॉट्स आपको लेते हुए देखने को मिलेगा। अगर खेलता है तो स्टार्टिंग लाइनअप पे रहेगा। अगेन यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट पिक आपके लिए हो सकता है। लास्ट मैच थोड़ा सा यहाँ पर इनका एवरेज रहा था, लेकिन फिर भी शूटिंग से काफ़ी ज़्यादा शॉट्स ट्राई करते हैं तो ज़रूर आप इनको ट्राई कर लेना। स्टेफन करी लास्ट मैच में थोड़ा सा इशू था, आ, मैच के बीच में से यहाँ पर थोड़ा सा यहाँ पर लॉकर रूम में चले गए थे। हो सकता है थोड़ा सा इंजरी इशू हो या फिर हो सकता है थोड़ा सा पर हल्के होने के लिए भी गए हो, लेकिन लास्ट मैच में इनकी तरफ से 20.6 रिबाउंड, एक ब्लॉक और एक स्टील वन साइडेडली यहाँ पर ही चले थे। बाकी प्लेयर इतना अच्छा परफॉर्मेंस दे नहीं पाए थे, कम टाइम खेले थे क्योंकि मैच काफ़ी ज़्यादा वन साइडेडली हो गया था। डिग्रीन भी कम टाइम खेले थे, लेकिन लूनी की तरफ से ठीक ठाक परफॉर्मेंस आ रहा है। सेंटर पोजीशन से आपको मिल जाएंगे एज ए यहाँ पर क्रेडिट सेवर। अगर यहाँ पर ग्रैंड लीग पिक की बात करूँ तो यहाँ पर डिग्रीन आपके लिए काफ़ी अच्छे ग्रैंड लीग पिक रहेंगे। ग्रैंड लीग के लिए आप जरूर ट्राई कर लेना लोनी के लिए। स्मॉल लीग पिक जो रहेंगे यहाँ पर स्टीफन करी, जॉर्डन पूल, क्योंकि यहाँ पर दोनों ऑफेंसिव प्लेयर है। क्ले थॉम्सन अगर स्टार्टिंग लाइन पे रहते तो अगेन आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट पिक। इस टीम की तरफ से जो बेंच स्ट्रेंथ है, डेविन साजो को लास्ट मैच में टाइम मिला, टाइम मिला था एंथनी लेमी को और कुमिंगा को भी रिसेंटली हर मैचेस में टाइम मिलकर आ रहा है। मोजेसा मोडी का भी यूज़ किया जा सकता है अगर आज का मैच क्ले थॉम्सन नहीं खेले। जो रिसेंटली मैचेस में परफॉर्मेंस आ रहा है वो आ रहा है डेविन साजो, कुमिंगा और एंथनी लाम। ये तीनों फिलहाल अभी के लिए यहाँ पर इनके बेस्ट बेंच प्लेयर है। और जेमाइग्रा ग्रीन जो कि यहाँ पर बैकअप सेंटर से खेल रहे हैं, इनको भी यहाँ पर रिसेंटली मैचेस में टाइम मिला, लेकिन जेमाइग्रा ग्रीन को ज़्यादा प्रेफरेंस दिया जाता नहीं, इनकी जगह पर एंथनी लाम को भी यहाँ पर यूज़ किया जाता है। तो यहाँ पर ग्रैंड लीग के लिए ज़्यादा इनके लिए सजेशन नहीं रहेंगे। ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग के लिए जो तीन बेस्ट पिक आपके लिए रहेंगे, कुमिंगा, डेविन साजो और एंथनी लैम। डेविन साजो वैसे तो यहाँ पर गार्ड पोजीशन के प्लेयर है, लेकिन वहाँ पर फ्रंट कोर्ट से खेलते तो आपको यहाँ पर रिबाउंड कलेक्ट कर कर भी देंगे और इनका डिफेंस अच्छा है तो हर एक मैच में आपको यहाँ पर स्टील से भी अच्छा परफॉर्मेंस इनकी तरफ से आता हुआ देखने को मिल सकता है। तो ये इस टीम के यहाँ पर बेंच प्लेयर तीन ही इंपॉर्टेंट प्लेयर मुझे लग रहे हैं, कुमिंगा, एंथनी लाम और डेविन साजो। ये ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग दोनों के लिए आपके लिए अच्छी पिक रहेंगे। अभी जो हेड टू हेड मैच हुआ था उस मैचेस के स्टार्ट भी हम यहाँ पर देख लेते हैं। थॉम्सन ने, स्टीफन करी ने काफ़ी ज़्यादा स्ट्रगल किया था फील्ड गोल से। ग्रैंड लीग खेल रहे हो तो आप इनको हो सकता है आप ग्रैंड लीग जो टीम ट्राई करो, एक दो टीम ऐसी ट्राई करना है जहाँ पर स्टीफन करी को ड्रॉप कर कर चले जाना। आ, ऐसा तो नहीं हो सकता लास्ट मैच में फ्लॉप हो तो फ्लॉप हो गए तो इस मैचेस में भी फ्लॉप हो, लेकिन इफ़ और अनलेस अगर सेम मैचेस का जो परफॉर्मेंस है वो रिपीट हुआ तो आपके लिए काफ़ी अच्छी यहाँ पर अपॉर्चुनिटी रहेंगे ग्रैंड लीग में, तो थोड़ा सा रिस्क ले सकते हो। क्ले थॉम्सन के हेड टू हेड मैच काफ़ी अच्छे, तो अगेन यहाँ पर खेलते तो इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। डिग्रीन ने भी यहाँ पर डिफेंस में काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दिया था, दो ब्लॉक और एक स्टील इनकी तरफ से आए थे। जॉर्डन पूल भी यहाँ पर स्टार्टिंग लाइनअप में थे, केवल लोनी भी यहाँ पर स्टार्टिंग लाइनअप में थे, लेकिन फिर से यहाँ पर मैच डिफेंसिव चला नहीं था, काफ़ी ज़्यादा ऑफेंसिव चला था, तो लोनी को थोड़ा सा कम टाइम मिला था। मैच क्लोज मार्जिन वाला चला तो लोनी आपको अच्छा खासा टाइम आज के मैचेस में खेलते हुए देखेंगे। अगर मैच फिर से वन साइडेडली होता रहा तो यहाँ पर लोनी को फिर से कम टाइम मिलने के चांसेस रहेंगे। इंडियाना की तरफ से लास्ट मैच में काफ़ी ज़्यादा इनका ऑफेंस ने स्ट्रगल किया था। नेम्बार्ड आपको स्टार्टिंग लाइनअप में देखने को मिलेंगे। बड़ी हील्ड के लिए अभी तक का परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा है। हॉलीबर्टन इस टीम के मेन प्लेयर है जो कि यहाँ पर असिस्ट प्लस पॉइंट दोनों सेक्शन से परफॉर्मेंस देकर आएंगे। नी स्मिथ लास्ट मैच पे इंजर्ड हो गए थे, एज यहाँ पर स्टार्टर खेले थे, फोर्थ हाफ में इंजरी की वजह से यहाँ पर ये वापस आए नहीं थे और उनकी जगह पर हो सकता है आपको आज के मैचेस में जेलिन स्मिथ भी यहाँ पर स्टार्टिंग लाइनअप में देखने को मिल सकते हैं। जेलिन स्मिथ इससे पहले मैचेस में एज ए स्टार्टर खेला करते थे, लेकिन यहाँ पर अभी भी यहाँ पर जेलिन स्मिथ का थोड़ा सा इंजरी इशू मुझे यहाँ पर लग रहा है, ज़्यादा टाइम इनको खिलवा खिलवा नहीं रहे, टाइम लिमिटेशन के साथ इनको यहाँ पर खिलवा रहे। तो अगर बेंच से खेलते तो ग्रैंड लीग में ट्राई करना, स्टार्टिंग लाइनअप में भी रहते तो रिसेंटली यहाँ पर जो दस मैचेस खेले दस में से यहाँ पर छः सात मैचेस ऐसे कि यहाँ पर बीस या फिर बीस मिनट से कम यहाँ पर ये टाइम के लिए तो थोड़ा सा यहाँ पर रिस्की पिक आपके लिए हमेशा से यहाँ पर रहेंगे। टर्नर की तरफ से लास्ट मैचेस में परफॉर्मेंस आया है, रिसेंटली दो तीन मैचेस इनके लिए थोड़े से एवरेज रहे थे, लेकिन लास्ट मैचेस में हॉलीबर्टन ने काफ़ी ज़्यादा स्ट्रगल किया था। उस सिनेरियोज में यहाँ पर टर्नर ने थोड़ा सा ऑफेंस में अपना रोल यहाँ पर दिखाया था और इन्होंने ऑफेंस में काफ़ी अच्छा परफॉर्म दिया था। वैसे लास्ट मैच डिफेंसिव काफ़ी ज़्यादा चला था, हॉलीबर्टन ने काफ़ी ज़्यादा शॉट्स मिस किए थे, एक भी शॉट्स इनके कनेक्ट हो नहीं पाए थे, फ्री थ्रो से इनकी तरफ से पॉइंट आए, लेकिन यहाँ पर जो लास्ट मैच का परफॉर्मेंस है हॉलीबर्टन के लिए डेफिनेटली कुछ अच्छा रहा नहीं है। आज के मैचेस में आप इनकी तरफ से बेटर प्रेडिक्ट कर सकते हो। अपनी टीम के यहाँ पर स्टार्ट प्ले ले। लास्ट मैचेस में इन्होंने नाइन फील्ड गोल से शॉट्स अटेम्प्ट किए थे, सभी इन्होंने मिस किए थे। और मुझे लगता है कल के जो प्रैक्टिस सेशन था वहाँ पर इन्होंने प्रैक्टिस काफ़ी अच्छी की होंगी। कोई भी प्लेयर इतना ज़्यादा स्ट्रगल करते हैं तो प्रैक्टिस काफ़ी अच्छी तरीके से करता है और आज के मैचेस में इतना बुरा परफॉर्मेंस था आप इनकी तरफ से नहीं देख सकते हो। बड़ी रेगुलरली परफॉर्मेंस देकर आ रहे टर्नर के एवरेज मैचेस जाने के बाद लास्ट मैच में काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस आया। नेम्बार्ड एज अ स्टार्टर खेलेंगे, नेम्बार्ड के लिए लास्ट मैच काफ़ी अच्छा रहा था और प्लस हेड टू मैचेस में नेम्बार्ड अपनी टीम की तरफ से टॉप स्कोरर रहे थे, क्योंकि उस मैचेस में यहाँ पर हॉलीबर्टन नहीं खेल रहे थे और ना ही खेल रहे थे यहाँ पर टर्नर, और निम्बार्ड यहाँ पर पॉइंट गार्ड से खेल रहे थे जो कि बॉल हैंडलिंग का काम संभाल कर इन्होंने आशीष से भी काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दिया था। डी स्मिथ ने स्टार्ट अच्छा किया था, लेकिन फोर्थ हाफ में यहाँ पर इंजरी के चलते वापस बाहर हो गए थे। अगर यहाँ पर हंड्रेड परसेंट फिट हुए तो हो सकता है आज के मैचेस में भी आपको स्टार्टिंग लाइनअप पे देखने को मिलेंगे। जो हेड टू मैच रहा था निम्बार्ड यहाँ पर टॉप परफॉर्मेंस रहे थे, बड़ी हिल की तरफ से भी काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस रहा था। मथुराना जो कि खेलेंगे एज ए बेंच प्लेयर, क्योंकि हॉलीबर्टन उस मैच में खेल नहीं रहे थे तो उनकी जगह पर इन्होंने स्टार्ट किया था। जेलिन स्मिथ का परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा रहा था, लेकिन रिसेंटली मैचेस में टाइम नहीं मिला। नी स्मिथ एज ए स्टार्टर खेले थे, यहाँ पर कुछ खास कर नहीं पाए, लेकिन लास्ट मैच नी स्मिथ के लिए काफ़ी अच्छा रहा है। अगर यहाँ पर स्मॉल लीग पिक की अगर यहाँ से बात करूँ तो सीधा सीधा जो आपके लिए स्मॉल लीग के लिए काफ़ी अच्छी पिक रहेंगी वो रहेंगी एक तो यहाँ पर हॉलीबर्टन बड़ी ही डिफॉल्ट पिक रहने वाले, निम्बर को आप ट्राई कर सकते हो और टर्नर आपके लिए थोड़े से डिफरेंशियल पिक रहेंगे। अगर क्रेडिट इशू नहीं हुआ तो टर्नर को ट्राई करना, अदरवाइज यहाँ पर क्रेडिट इशू के चलते आप इनको शायद ड्रॉप कर कर भी चले जा सकते हो। नी स्मिथ के लिए लास्ट मैच यहाँ पर अच्छा रहा है, अगर एज एज अ स्टार्टर खेलते तो अगेन आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगी। इस टीम की तरफ से बेंच स्ट्रेंथ भी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। रिचर्ड फील्ड जो कि यहाँ पर seventy to eighty point per game इनके यहाँ पर एवरेज है। इस सीज़न में ऑफेंसिवली काफ़ी ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस इनकी तरफ से आया है। रेगुलरली अपनी टीम की तरफ से बेंच से सबसे ज़्यादा टाइम खेलेंगे। नी स्मिथ या फिर जेलिन जेलिन स्मिथ दोनों में से कोई एक यहाँ पर एज अ बेंच प्लेयर खेलेगा। अगर नी स्मिथ नहीं खेलते तो फिर यहाँ पर जेलिन स्मिथ आपको स्टार्टिंग लाइनअप में देखने को मिलेंगे और उस सिनेरियोज में ब्रिसेट इनको टाइम अच्छा खासा मिलने के चांसेस रहेंगे। और रिसेंटली जो मैचेस में परफॉर्मेंस आया है वो यहाँ पर ब्रिसेट की तरफ से काफ़ी अच्छा है। लास्ट मैच छोड़ दे तो उससे पहले हर मैचेस में इन्होंने परफॉर्मेंस दिया है। इजाई जैक्सन जो कि यहाँ पर वापस आ चुके थे, इनको भी टाइम मिलने के यहाँ पर चांसेस रहेंगे। फिलहाल जो यहाँ पर बेस्ट बेंच प्लेयर है इस टीम की तरफ से तो सबसे बेस्ट जो प्लेयर रहेंगे वो रहेंगे यहाँ पर मथुराना, जो कि हाई क्रेडिट के भी प्लेयर है, सबसे ज़्यादा टाइम अपनी टीम की तरफ से खेलेंगे। मैकडोमोल की तरफ से रेगुलरली परफॉर्मेंस है जेलिन स्मिथ, बिटजेड और खास स्पेशली यहाँ पर ब्रिसेट, इनके यहाँ पर मैं रिकमेंडेड करूँगा। हेड टू मैचेस में जो परफॉर्मेंस आया ब्रिसेट टॉप स्कोरर रहे थे। उसी के साथ साथ इजाई जैक्सन हंड्रेड परसेंट फिट हुए तो ये भी आपके लिए काफ़ी अच्छी ग्रैंड लीग पिक रहेंगे। और इस मैच में यहाँ पर जो यहाँ पर बेंच प्लेयर थे मथुराना, ये यहाँ पर एज ए स्टार्टर खेले थे, टाइम अच्छा मिला था, परफॉर्मेंस अच्छा आया था। सेकंड लास्ट मैचेस में परफॉर्मेंस देख सकते हो मथुराना की तरफ से काफ़ी अच्छा, मैकनमॉल ने भी अच्छा दिया था, ब्रिसेट रेगुलरली परफॉर्मेंस देकर आ रहे हैं, नीस्मिथ एज ए यहाँ पर स्टार्टर खेले थे, खेलते तो अगेन यहाँ पर आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट भी करेंगे। तो ये कुछ यहाँ पर बेंच प्लेयर है जिनको यहाँ पर आप ग्रैंड लीग में भी प्रेफरेंस दे सकते हो। ब्रिसेट सबसे पहले इनको रिकमेंड करूँगा, मैकनामॉल और रिचर्ड फील्ड इनको यहाँ पर ग्रैंड लीग में ट्राई करना। इजाई जैक्सन थोड़े से रिस्की ग्रैंड लीग पिक करेंगे क्योंकि इंजरी के चलते अभी भी यहाँ पर इनको रेगुलरली एक अच्छा टाइम नहीं मिल रहा है, लेकिन अगेन यहाँ पर काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर अगर यहाँ पर नहीं खेलता आज का मैच यहाँ पर नीस्मिथ तो यहाँ पर इनको भी टाइम अच्छे मिलने के चांसेस रहेंगे। अभी फिलहाल यहाँ पर अपनी टीम की तरफ से फॉरवर्ड से टॉप स्कोरर थे, लेकिन यहाँ पर इंजरी के चलते अभी भी यहाँ पर थोड़ा सा टाइम लिमिटेशन के साथ खेल रहे, तो रिस्की पिक आपके लिए हमेशा से यहाँ पर रहेंगे जब तक यहाँ पर हंड्रेड परसेंट फिट नहीं होते। अगर यहाँ से बात करूँगा सीधा ड्रीम इलेवन टीम तो स्टीफन करी और जॉर्डन पुल तो ये डिफॉल्ट पिक रहने वाले, हॉलीबर्टन और उसके साथ साथ बड़ी हिट डिफॉल्ट पिक आपके लिए यहाँ पर रहने वाले। पावर फॉरवर्ड सेक्शन से डिग्रीन ग्रैंड लीग पिक रहेंगे, ग्रैंड लीग पिक रहेंगे। इजाई जैक्सन स्मॉल लीग के लिए आपके लिए काफ़ी अच्छी पिक रहेंगे, कुमिंगा और उसी के साथ साथ ब्रिसेट, ये दोनों आपके लिए बेस्ट यहाँ पर स्मॉल लीग पिक रहेंगे। बाकी जो हाई क्रेडिट के प्लेयर है वो है यहाँ पर डिग्रीन, इनको यहाँ पर ग्रैंड लीग में ट्राई करना। सिलेक्शन परसेंटेज काफ़ी कम है इस प्लेयर की तरफ से, पॉइंट रिबाउंड तीनों सेक्शन से परफॉर्मेंस आता है, पॉइंट आपको ज़्यादा देखेंगे नहीं, लेकिन ड्रिबल पॉइंट काफ़ी ज़्यादा इनके यहाँ पर दिख जाते हैं। टर्नर ग्रैंड लीग पिक रहेंगे, ड्यूटी यहाँ पर क्रेडिट इशू इनको यहाँ पर मैंने थोड़ा सा ड्रॉप किया है। लोनी के यहाँ पर फिलहाल मैंने प्रेफरेंस दिया है क्योंकि यहाँ पर जेलिन स्मिथ अपने यहाँ पर रेगुलरली टाइम खेल नहीं रहे। लोनी की जगह पर अगर आप चाहो तो यहाँ पर जेलिन स्मिथ को अपने टीम में ट्राई कर लेना। अगर यहाँ पर कोई न्यूज़ आई यहाँ पर पूरा टाइम यहाँ पर अपने टीम के लिए अवेलेबल हुए तो यहाँ पर लोनी की जगह पर मैं जेलिन स्मिथ को अपने टीम में यहाँ से प्रेफरेंस दे दूंगा। बचेंगे twenty two credit, twenty two credit में अब यहाँ पर इंपॉर्टेंट ये रहता है क्ले थॉम्सन आज का मैच खेलते हैं या फिर नहीं खेलते, अगर नहीं खेलते तो डेविन साजो मेरे टीम में रहेंगे, निम्बारी जो कि रेगुलरली अपनी टीम के लिए परफॉर्मेंस आया है देकर आ रहा है ये मेरे टीम में रहेंगे, या फिर कुमिंगा और ब्रिसेट इन दोनों में से किसी को प्रेफरेंस दे दूंगा। फिलहाल एंड्रू विगिन्स नहीं खेल रहे तो मुझे लगता है कुमिंगा को भी आज के मैचेस में अच्छा खासा टाइम मिलने के चांसेस रहेंगे। इनको यहाँ पर फिलहाल मैंने अपनी टीम में यहाँ पर प्रेफरेंस दिया है। ये मेरी डेमो ड्रीम इलेवन टीम है, बिल्कुल भी फाइनल टीम नहीं है। फाइनल टीम और फाइनल अपडेट जो रहेंगे वो रहेंगे Telegram चैनल पर, और 11CHALLENGERS और VISION11 एप्लीकेशन पर काफ़ी सारे चेंजेस इस टीम में रहेंगे क्योंकि यहाँ पर उस टीम में यहाँ पर टर्नर को ईजिली यहाँ पर मैं ले पाऊँगा, क्रेडिट इशू वहाँ पर नहीं होता है। इस टीम के साथ जो मेरी एसपी और पीपी रहने वाले, नो डाउट यहाँ पर स्टीफन करी को पिक कर रहा हूँ तो इनको एसपी बनाऊंगा। हॉलीबर्टन मेरे रहने वाले पीपी, ग्रैंड लीग पिक जो रहेंगे वो रहेंगे अगेन आपके लिए टर्नर। लास्ट मैच में यहाँ पर टर्नर को मैंने ग्रैंड लीग में ट्राई किया था, रैंक काफ़ी अच्छा आया था क्योंकि सिलेक्शन परसेंटेज लास्ट मैच में भी इनका काफ़ी कम था, लेकिन परफॉर्मेंस लास्ट मैच में अच्छे तरीके से इनकी तरफ से आया है। ब्लॉक और रिबाउंड और से जो पॉइंट है दोनों सेक्शन दोनों तीनों सेक्शन से इनकी तरफ से परफॉर्मेंस आया। अगेन यहाँ पर ग्रैंड लीग के लिए काफ़ी अच्छी भी, जरूर ग्रैंड लीग में आप ट्राई कर लेना। फिलहाल डेमो ड्रीम इलेवन टीम जो कि मोस्टली यहाँ पर फाइनल रहेंगे, अगर लाइनअप में कोई चेंजेस यहाँ पर हुए नहीं, क्ले थॉम्सन अगर आज का मैच खेलते नहीं, अगर खेले तो इसमें थोड़े से चेंजेस होने के चांसेस रहेंगे। होप गाइज वीडियो पसंद आया होगा, उसी के साथ साथ आपने लाइक और सब्सक्राइब भी किया होगा। तो मिलते हैं फाइनल टीम के साथ हमारे Telegram चैनल पर।